आज इस सेगमेंट में हम बड़े एक इंटरेस्टिंग और बड़ी अहम सर्विस के हवाले से बात करने जा रहे हैं जी। हम बात करेंगे क्राइम स्टॉपर सर्विस के हवाले से। अक्सर बेशतर प्रोग्राम में मैं और आजिल आपको इस हवाले से बताते भी रहते हैं कि ये सर्विस क्या है। मज़ीद इस पर बात करेंगे और जानेंगे इस सर्विस के हवाले से और साथ ही साथ यूनिवर्सिटीज़ में इस हवाले से आउटरीच प्रोग्राम भी जारी हैं, आपको बताया जा रहा है, क्योंकि हमारा मकसद यही होता है कि देखने वाले नाज़रीन शहरियों तक मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन पहुँचे ताकि वो इस तरह की सर्विसेज से मैक्सिमम फ़ायदा हासिल कर सकें। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं Chief Law and Procurement Officer Zafar Javed Malik साहब। सर को प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम सलाम, thank you.
सामने। अच्छा सर, आप मैं देख रहा था कि आप लाहौर की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में जाके इसके ऊपर आगाही मुहिम भी चला रहे हैं। सर, नाज़रीन को बताइएगा कि ये क्राइम स्टॉपर सर्विस बेसिकली है क्या?
Thank you for inviting me on your show because इसके ज़रिए भी हमारा ये मैसेज लोगों तक जाएगा।
बिल्कुल।
ये जो Crime Stoppers service Punjab Safe Cities Authority ने शुरू की है, ये सर्विस लगभग डेढ़ सौ के करीब ममालिक में इस वक्त दुनिया में इस पर अमल दरामद हो रहा है। और इसका कॉन्सेप्ट ये है कि कम्युनिटी जो है पुलिस के साथ शाना बशाना अपना किरदार अदा करे कि अपने गिरदो नवाह में जब वो किसी किस्म की गैर कानूनी सरगर्मी देखें तो एक ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देते हुए उस गैर कानूनी सरगर्मी या उन जराइम पेशा अफराद के बारे में PunjabSafecityauthority को इतला दें।
सही।
इसमें जो सबसे खूबसूरत और अहम पहलू वो ये है कि जो शख्स PunjabSafecityauthority को, जो कि दो नंबर हैं हमारे, zero double three safe city और इसका एक वेब पोर्टल का एक है Punjab P S C A dot
SafeCity www.psca.gop.pk। बिल्कुल
exactly जी, इन पे जब आप इतला देते हैं तो आपकी शनाख्त मुकम्मल तौर पे सीगा राज पे रहती है।
सही।
यहाँ तक कि जो ऑफिसर आपसे टेलीफोनिक बात करेगा आपका टेलीफोन नंबर भी उनको नहीं जाएगा।
सही।
सही।
तो ये इस सिलसिले में ये एक सर्विस है।
सर मतलब जो लोग झिझकते थे कि जी हमारा हम क्यों बताएं, हमारा मतलब कि हम भी किसी मुसीबत में ना फंस जाएं, तो उनके लिए है कि आपका जो शनाख्त है उसको सीगा राज में रखा जाएगा, आप बिला झिझक बता सकते हैं किसी भी क्राइम के मुतालिक।
जी ऐसा ही है। और इसमें समझने की बात यह है कि किसी भी मुआशरे में, किसी भी मुल्क में लॉ एंड आर्डर और क्राइम जो भी गवर्नमेंट होती है उसकी प्रायोरिटीज़ में नंबर वन होते हैं, क्योंकि क्राइम कंट्रोल होगा, CrimePrevention होगी, लॉ एंड ऑर्डर होगा, तो फिर ही कोई दीगर दूसरी जो सरगर्मियां हैं वो अमल में आएंगी।
बिल्कुल।
तो इस हवाले से CrimePrevention and law and order maintain करने के हवाले से जो डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ अपनाई जाती हैं उनमें से एक strategy crime control, proactively crime को कंट्रोल करना है, इंस्टेड ऑफ रिएक्टिव मोड में कि जुर्म हो गया बाद में उस लकीर को आप पीटते रहें। तो उस हवाले से जो सेफ सिटीज़ हैं ये अपना किरदार अदा कर रहे थे कि जैसा कि आपके इल्म में है कि लाहौर शहर में आठ हज़ार के करीब कैमराज लाइव मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
इसी को बेसिस बनाते हुए ये कॉन्सेप्ट लिया गया कि हमारे जो शहरी हैं उनको अल्लाह ने दो आँखों से नवाजा हुआ है और वो अगर उन दो आँखों से कोई जुर्म होता देखते हैं तो आजकल हर शख्स के हाथ में स्मार्ट टेलीफोन है।
बिल्कुल।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल।
स्मार्टफ़ोन है, बिल्कुल।
वो उसकी वीडियो बनाना चाहें वीडियो बना सकते हैं, अदरवाइज़ तस्वीर बनाना चाहें तस्वीर बना सकते हैं। उसके बाद वो पहलू आता है जिसकी आपने निशानदही की कि लोग फिर डरते हैं।
बिल्कुल सर।
लोगों के पास इंफॉर्मेशन होती है, लेकिन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के जो अप एंड डाउन हैं, जो इसमें टाइम कंज्यूम होता है, तो लोग अवॉइड करते हैं। बिलखसूस जो मुलाजमत पेशा अफराद होते हैं, मज़दूर पेशा अफराद, कि हमारी किसी से दुश्मनी ना पड़ जाए, हमें इसमें जाना पड़ेगा। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रख के ये सर्विस स्टार्ट की गई कि आप टेलीफोन नंबर पे इतला देंगे तब भी आपका नंबर सामने नहीं आएगा, आप वेब पोर्टल पे इतला देंगे तब भी आपका नंबर सामने नहीं आएगा। इस इतला को कानून नाफिज करने वाले इदारे, जैसा कि पूरे Punjab के ज़िम्मेदार ज़िम्मेदार तरीन ओहदा होता है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर का,
बिल्कुल।
बिल्कुल सर।
तो ये इंफॉर्मेशन डायरेक्ट उनके साथ शेयर की जाती है।
सही।
सही।
और लाहौर की अगर हम बात करें तो डीआईजी ऑपरेशंस जो हैं या जो एसपी ऑपरेशंस हैं, उस सतह पे ये इंफॉर्मेशन दी जाती है। और उसका मकसद ये होता है कि कोई इस सर्विस को मिसयूज़ ना कर सके कि अगर आपकी किसी के साथ अदावत है तो आप गलत इतला दे दें, तो इस वजह से वो जो इंफॉर्मेशन चेक किया, डबल वेरीफाई, <clears throat> ये इंफॉर्मेशन इसी रिक्वेस्ट के साथ, इसी अंडरस्टैंडिंग के साथ हम आगे फॉरवर्ड करते हैं।
उस चीज़ को चेक किया जाता है, मेक श्योर किया जाता है। बिल्कुल।
और रिस्पेक्टिव जो ये सीनियर मोस्ट अपने डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर्स होते हैं, ये अपने जो हमारे इंटरनल मैकेनिज़म्स हैं उनके ज़रिए उसको पूरा वेरीफाई करते हैं और उसके बाद अगर वो दुरुस्त साबित हो जाए तो मुख्तलिफ़ टीमों के ज़रिए फिर ये कार्रवाई अमल में लाई जाए।
कार्रवाई करते हैं। अच्छा सर, क्या-क्या जुराइम हैं जिनकी इत्तला यहाँ पे दी जा सकती है, ये भी नाज़रीन को बताइएगा।
जी, इस सिलसिले में ये हर किस्म के जुर्म की नहीं है। इसमें जो इस वक्त टारगेट किए गए हैं उसमें top of the list drugs narcotics को रखा गया, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली मुशाहिदे में आया है और डाटा भी इसको ये शो करता है कि ये जो लानत है मनशियात की, ये हमारे अब तालीमी इदारों तक भी इफ़ेक्ट करना
सही।
बिल्कुल ऐसे ही है सर, बिल्कुल ऐसे ही है।
शुरू हो गई थी। गो के कुछ अरसे से जब पुलिस ने रिगरसली इस पर काम किया, अवाम ने भी साथ दिया, बर वक्त इतलात दी, तो काफ़ी हद तक अब इसमें बेहतरी आ चुकी है।
कमी वाक़ हो गई है।
मनशियात है, जुआ खाने के अड्डे हैं, gambling डेंस के साथ साथ प्रोस्टिट्यूशन, ब्रोथल हाउसेज हैं, डकैत, इश्तिहारी मुजरमान, एरियल फायरिंग करने वाले, समाजी जराइम जैसा कि जाली अशिया बनाने वाले लोग हैं, उनके हवाले से कोई हो, और आखिर में बिजली पानी चोरी, ये भी
बिजली पानी की चोरी।
बिल्कुल।
एक ऐसा अलमिया है जो कि चंद करने वाले लोगों का नतीजा, खमियाजा पूरी सोसाइटी भुगतती है।
बिल्कुल ऐसे है।
बिल्कुल ऐसे ही सर।
तो उस हवाले से अभी लोगों को इनकरेज किया जा रहा है कि अपने गिरदो नवाह पे नज़र रखें।
और उस हवाले से अगर उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन हो वो शेयर करें। अगर कोई वीडियो बना सकता है, और इसमें मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि एम्बिशियस और ज़्यादा ज़ीलस और ओवर एम्बिशियस होके को अपने आप को ख़तरा पहुँचाने की ज़रूरत नहीं है। इस अंदाज़ में आप अगर कैप्चर कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन कि आप मुकम्मल महफूज रहें वो वीडियो या फ़ोटो बना के, तो फिर आप हमारे साथ शेयर करें, उस पर मुकम्मल कार्रवाई करते
महफूज हैं।
सही।
सही।
सर पहले हमारी एक हेल्पलाइन पुलिस की इमरजेंसी हेल्पलाइन सर्विस भी है वन फाइव जिस पे शहरी इतला देते हैं उनके साथ कोई भी किसी भी किस्म की कोई नागहानी सूरत हाल उनको पेश आए। सर बताइएगा कि ये जो Crime Stopper सर्विस है ये emergency helpline one five service से किस तरह मुख्तलिफ है?
हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, क्योंकि जब ये सर्विस शुरू की गई तो इब्तदा में कुछ लोगों ने इसको वन फाइव समझ के उस अंदाज़ में भी कॉल्स की।
सही।
वन फाइव फौरी इमरजेंसी है, खुदा न खास्ता रोड पे एक्सीडेंट हो गया, अब
सही।
सही।
फौरी मदद की ज़रूरत है, या आप लाइव कोई डकैती कोई चोरी आपके साथ इंसिडेंट हो गया है, आप फौरी मदद चाह रहे हैं, तो वो तो आप वन फाइव पे इतला देंगे। आप ये अगर जराइम देखें तो ये ऐसे जराइम हैं कि जो बदस्तूर लोग कर रहे हैं,
कर रहे हैं बिल्कुल ऐसे ही है।
सही।
तो आप इसकी जब भी इतला दें वन फाइव पे अर्जेंट इसकी देने की एज सच उस तरह से ज़रूरत नहीं
मतलब
ज़रूरत नहीं है बिल्कुल।
होती है।
इमीडिएटली ये वो क्राइम नहीं है जिसको फौरी तौर पे आपको डील करना होगा।
एग्जैक्टली। और इसमें एक और ऐसा जुर्म जो मैं बताना भूल गया था, ह्यूमन स्मगलिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग।
सही।
यस सर बिल्कुल ऐसे ही है।
इस जुर्म के हवाले से भी अक्सर आपने देखा है कि ना सिर्फ हमारे मुल्क का नाम ख़राब होता है, बल्कि हमारा जो गरीब तबका है वो बेरोज़गारी के बाइस या जिस भी किसी वजह से एम्बिशियस हो के नए ख्वाब सजा के यहाँ से गैर कानूनी तरीके से जब वो बाहर जाना चाहते हैं
बिल्कुल।
बिल्कुल
तो इन इंसानी स्मगलर्स के हाथ वो चढ़ जाते हैं, अपनी जानें भी गंवाते हैं और मुल्क के लिए बदनामी का बायस।
सही।
तो ऐसे लोग अगर उनके बारे में आपको कोई इतला हो कि जो ह्यूमन स्मगलिंग में मुलव्विस है, तो वो भी इतला आप हमें दे सकते
सर इस हवाले से कोई अब तक आपको बड़ी कामयाबी मिली हो, कोई किसी शहरी ने कोई केस बताया हो और उस पर कार्रवाई हुई हो, ऐसी कोई सक्सेस स्टोरी हमारे नाज़रीन से ज़रूर शेयर कीजिएगा।
हैं। जी बिल्कुल, अभी तक कई हैं, लेकिन चूँकि एनोनिमिटी इस पूरी सर्विस का मकसद ही कि सीग़ा राज में रखना है लोगों की शनाख्त को, मामलात को, और ये एक कानूनी तकाजा भी होता है, तो मैं बग़ैर ओरिजिनल असल नाम लिए एक स्टोरी आपसे शेयर कर देता हूँ कि कुछ अर्सा पहले एक आपने इंसिडेंट देखा था रोड पे कि एक शख्स एक बहुत बड़ी सी गाड़ी में जा रहा है और एक गरीब मोटरसाइकिल, गरीब तो मैं नहीं कहूँगा, एक हम्बल कह लें, बड़ी गाड़ी के मुकाबले में छोटी सवारी का कह लें डिफरेंस, तो वो निकल के उसको जिस भी वजह से, वो वीडियो में तो नहीं पता चल रहा, वो डंडे से उस शख्स को मार रहा होता है, उसके साथ उसकी एक छोटी सी बच्ची है, तो
हम्म।
सही।
ये भी किसी ज़िम्मेदार शहरी ने वो वीडियो ना सिर्फ रिकॉर्ड की बल्कि Crime Stoppers के साथ शेयर भी की।
सही।
सिमिलरली इसी तरह फिर वेब पोर्टल पे किसी ज़िम्मेदार क्राइम स्टॉपर ने उस शख्स को, वो जो वीडियो वायरल हुई तो शनाख्त करते हुए उसके पूरे घर का एड्रेस, उसकी पूरा नाम पता शेयर किया, जो कि घंटों में इस इंसिडेंट के बाद वो शख्स पकड़ा गया।
सही।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
सही। अच्छा सर,
इसी तरह एक और मैं आपके ये प्लेटफॉर्म का लेते हुए, एक बेसमेंट है फिरोज़पुर रोड पे, किसी कमर्शियल इदारे की, मैं नाम इंटेंशनली नहीं ले रहा हूँ, वहाँ पे रेगुलरली रात के औकात कार में लोग जुआ खेलते थे, तो वो भी एक ज़िम्मेदार शहरी ने उसके बारे में हमें इतला दी, तो उस पर भी कार्रवाई की गई और वो लोग कैफरे किरदार तक पहुँचे।
सही। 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 अच्छा सर, आपने हमें पता है कि ये आपका ही इनिशिएटिव था, ये आपकी सोच है इस पीछे इसके पीछे जो क्राइम स्टॉपर सर्विस आप हमने शुरू किया Punjab Safe Cities Authority में। और सर हम आपको देखते हैं कि आप डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में जाके इस हवाले से आगाही मुहिम भी चला रहे हैं, तो सर इस आगाही मुहिम के क्या असरात मुरत्तब हो रहे हैं?
बिल्कुल।
अच्छा, इसमें मैं थोड़ी तस्हीह कर दूँ, ये टोटली पर्सनल मेरी सोच या मेरा आइडिया नहीं है। जैसे आपको बताया है कि ये डेढ़ सौ के करीब ममालिक में, लेकिन ये बिल्कुल मैं आपसे दयानतदारी से शेयर कर रहा हूँ कि उससे पहले हमारा इस तरफ तवज्जो नहीं थी।
सही। सही।
तो मैं अगर इसका क्रेडिट देता हूँ किसी को तो अपने से भी ज़्यादा अपने एमडी साहब को देता हूँ कि ये आइडिया बेसिकली एमडी साहब ने फ्लोट करके कहा था कि हम जिस वक्त ये बात हो रही थी ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के हवाले से कि हमारे SafeCity के कैमराज, हवावे जो हमारा एक सर्विस प्रोवाइडर है वो हम एक ऐसे फेज़ में पहुँचे कि उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो रहा था, तो उस तनाज़ुर में जब बात हो रही थी तो वहाँ एमडी साहब का ये आइडिया था कि हम अपनी कम्युनिटी से क्यों नहीं हेल्प ले रहे हैं कि लोग हमें इस तरह से सपोर्ट करें।
सही। सही। बिल्कुल।
यस, उनके इस आइडिया को की इम्प्लीमेंटेशन में, इस पे काम करने में फिर जैसे अच्छे को वर्कर्स का काम होता है, हम सब ने मिल के दिन रात काम किया और आज ये इस पे मुकम्मल आपके सामने ये ऑपरेशनल है।
बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ऐसे ही है।
बिल्कुल सर।
सही।
सर जाते हैं यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट से चूँकि बात करना बहुत ज़रूरी है, जैसे मैंने प्रोग्राम के सेगमेंट के स्टार्ट में बात की कि वही यूथ ही हमारा कल का आने वाला मुस्तकबिल है, उन्होंने बागडोर संभालनी है।
जी,
तो जब आप लोग इंटरेक्शन करते हैं इस एप्लीकेशन के हवाले से, सर्विस के हवाले से उनको आगाही देते हैं, तो क्या रिजल्ट्स कैसे आते हैं, क्या रिएक्शन होता है उनका इस इस हवाले से?
वो बड़े एक्साइटेड हैं अभी तक तो। जो मेरा एक्सपोजर, हम Punjab university, Lahore university, Lahore women university और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, एक दो जहाँ भी गए हैं, और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि हमारी यूथ बड़ी एनर्जेटिक और बड़ी एम्बिशियस और इस हवाले से अपना किरदार अदा करने को तैयार थी। मुझे तो ऐसे लगा कि वो तमाम इस सूरत हाल से ना सिर्फ वाकई ही एक ज़िम्मेदार नौजवान नस्ल के होते हुए डिस्टर्ब थे, बल्कि वो ख़ुद किसी ऐसे प्लेटफॉर्म की तलाश में थे कि जिसके ज़रिए वो अपना किरदार, एक मुस्बत किरदार अदा कर सके।
तलाश में थे।
तो मेरी तो यही परसेप्शन है कि हमारी यूथ ने इस आइडिया को बहुत, और इसका शायद आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस स्पीड से हमारी crime stop crime stopper service पे इतलात आ रही हैं
सही। अप्रिशिएट किया।
सही।
और हमारी जो विमेन सेफ्टी ऐप पे जो रिस्पांस आ रही है, तो मैं तो यही कहूँगा कि नौजवान नस्ल इसमें हम अपना भरपूर किरदार अदा कर।
बिल्कुल। किरदार अदा कर रही है, सही।
लेकिन एक चीज़ और मैं वाज़ेह कर दूँ।
कि ये आपके प्लेटफॉर्म, मीडिया के प्लेटफॉर्म से, आउटरीच प्रोग्राम्स के ज़रिए, ये सिर्फ नौजवान नस्ल के लिए नहीं है, ये मुआशरे के हर शहरी के ज़िम्मेदार शहरी का ये
सही। शहरी के लिए, बिल्कुल।
बिल्कुल।
किरदार है जो उससे एक्सपेक्टेड है कि वो अपना ये किरदार अदा करे।
सही। अच्छा सर, अब आपने बताया कि चूँकि ये ऑपरेशनल है हमारी सर्विस जो है, सर बताइएगा कि डे वन से जब से ये ऑपरेशनल है, इसने सर्विस का आगाज़ हुआ है, सर कितने शहरी अब तक रिपोर्ट कर चुके हैं और ज़्यादातर किन जराइम के मुतालिक रिपोर्ट करते हैं शहरी?
जी, ओवरऑल डिजिट तो इस वक्त जैसे नई नई ये सर्विस है, अभी हंड्रेड्स में है, लेकिन परसेंटेज में अगर मैं बताऊं तो 66 परसेंट के करीब लोगों ने हमें सोशल क्राइम्स के बारे में बड़ी ज़िम्मेदारी से
सही। सही।
हम्म।
और उनका नाम भी हमने सीगा राज में रखा, इतलात दी, जिसमें से 33 परसेंट दीगर जराइम आप कह सकते हैं कि 66 परसेंट सोशल क्राइम और दीगर क्राइम, और इस पे वेरिफिकेशन के बाद जो है अमल हुआ है।
सही। सोशल क्राइम्स हैं, सही।
कार्रवाई हुई, बिल्कुल। सर आखिर में कोई शहरियों को पैगाम देना चाहें सर्विस के हवाले से, क्योंकि ज़ाहिर हमारा मकसद ही है इस आउटरीच प्रोग्राम का भी, हमारे इस शो का आपके साथ डिस्कशन का भी, ताकि मैक्सिमम लोगों तक इस हवाले से इंफॉर्मेशन पहुँचे और वो हमें इतलात दे सकें। तो आप क्या कहना चाहेंगे नाज़रीन से?
जी, मैं इस हवाले से ये रिक्वेस्ट करूँगा अपने तमाम शहरियों से, अपने ज़िम्मेदार शहरियों से, हमारे माशरे में रहने वाले लोगों से कि अगर हम माशरे की हैयत पे नज़र डालें तो इनफरादी इंडिविजुअलिज्म से लेके फैमिली, कम्युनिटी मिल के एक सोसाइटी, सोसाइटी से मुआशरा और ये एक मुल्क तश्कील करता है।
बिल्कुल।
जब तक हर एलिमेंट इसका अपना किरदार अदा ना करे और सिर्फ तवक्को कानून नाफिज करने वाले इदारों से रखे तो वहाँ को बेहतर नताइज नहीं आते।
ऐसे ही है।
लेकिन देखा गया है, मुशाहिदे में आया है और ये साबित शुदा बात है कि जिस वक्त इनफरादी शख्स से लेके इज्तिमाई सोच ये डेवलप हो जाती है कि लोग कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ शाना बशाना खड़े होते हैं और दो चीज़ें अहम तरीन होती हैं, एक दुरुस्त इंफॉर्मेशन और दूसरा टाइमली इंफॉर्मेशन।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो इस सर्विस के ज़रिए बराए मेहरबानी हमारे साथ सिर्फ दुरुस्त और बर वक्त इंफॉर्मेशन शेयर करें। पर्सनल स्कोर्स या ऐसी भी कुछ इंफॉर्मेशन आई हैं जो बाद में गलत साबित हुई हैं,
सही है।
सही।
तो ये यकीन रखें कि आप जो भी कोई इतला देते हैं अगर किसी के ख़िलाफ़ खामखा ऐसी कार्रवाई करवाने के लिए कि उसका नाम ख़राब हो या पुलिस अंधाधुंध उसके ख़िलाफ़ उसकी माशरे में जग हसाई हो, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। हम पूरी तरह से वेरीफाई करते हैं, वेरीफाई करने के बाद वो कार्रवाई अमल में ले आते हैं। तो वही मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करना चाहूँगा कि ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देते हुए हमें दुरुस्त और बर वक्त इतला दें। और आखिरी बात ये करूँगा कि कुछ ऐसे यंग पीपल, ओल्ड पीपल, जिस भी एज ग्रुप से हों, वो समझते हैं कि उनके पास कोई ऐसी अहम इंफॉर्मेशन है जिसके नतीजे में कोई बड़ी कार्रवाई हो सकती है और उसके एवज़ उनको इनाम मिलना चाहिए, तो हमारी वेबसाइट पे ये अपॉर्चुनिटी भी है।
अच्छा।
सही।
जी, वो आप वेबसाइट पे लॉगिन हो तो आपको एक टैब मिलेगी जहाँ पे आप क्लिक करके अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं कि अगर आपकी इंफॉर्मेशन के नतीजे में कोई बहुत बड़ी कानून नाफिज करने वाले इदारे कार्रवाई करते हैं तो आपको बाकायदा
सही सही।
इनाम भी दिया
रखेंगे
इनाम भी मिलेगा।
जाए।
आपको सीगा राज में ही,
सही।
सही।
लेकिन आपको उसके लिए एक बड़ा इनाम भी दिया जाएगा।
सही।
Thank you so much sir, thank you so much.
Thank you, thank you.
नाज़रीन, जिस तरह के सर ने बताया इतनी इंपॉर्टेंट सर्विस के हवाले हवाले से कि किस तरह से ये अहम है और आपने किस तरह इस हवाले से इतला देनी है, तो आपने भी ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है और दुरुस्त इन्फॉर्मेशन और टाइमली इन्फॉर्मेशन अब तक पहुँचानी है।